Hi friends, this is Rahul Rathore और आज हम बात कर रहे हैं General English 12th class के लेसन 7 की, जिसका नाम है इन The Country. इसको लिखा है डब्ल्यू एच डेविस ने। तो देखिए इसमें क्या होता है कि राइटर जब यात्रा करता है शहरों की तो उसने अंतर बताया है कि गांव और शहरों में क्या अंतर इनको दिखा। तो सबसे पहले उन्होंने जिक्र किया है कि गांव में जब उन्होंने वहाँ का परिवेश देखा, वहाँ का माहौल देखा, तो उन्हें लगा कि गांव का और जंगलों का जो व्यवहार है वो बड़ा मधुर सा और बड़ा अद्भुत सा होता है। वहाँ पर कोई भी बच्चा क्राइंग नहीं करता, रोता नहीं है कभी भूख के लिए, पीड़ित नहीं होता है किसी चीज़ के लिए। हर चीज़ें उसे जंगल के पेड़ पौधों से या गांव के लोगों से प्राप्त हो जाती हैं। लेकिन उसने बताया कि शहरों में थोड़ा सा डिफरेंट माहौल रहता है। शहरों में जब आप प्लेटफार्म से, एयरपोर्ट से या बस स्टैंड से कहीं से भी आप जब निकलते हैं तो पोइट ने बताया कि जब मैं कहीं भी बाहर निकलता था तो मैं ये कल्पना करता था, इमेजिन करता था कि मुझे शहर में कुछ अच्छी चीज़ें मिले, अच्छी चीज़ें दिखे, गार्डन वगैरह दिखे, लेकिन बड़ी इंफ्रास्ट्रक्चर देख, देखे वो, लेकिन उसे दिखता है कि वहाँ बेघर भूखे लोग आज भी भीख मांग रहे हैं, दूसरों के, अ, पैसे देने के बाद कुछ खा पाते हैं। तो ये दृश्य उसे मिलता है, ठीक है। तो इसमें कुछ, कुछ क्वेश्चन भी मैं आपको क्लियर करूंगा। इसमें यह भी बताया गया है कि सेल्फिश पर्सन इसमें क्या कहा, किसको कहा गया है। ये तो दो मैंने डिफरेंस बताया कि एक गांव और शहर में, कि गांव में कोई भी भूखे लोग और पीड़ित लोग नहीं होते हैं। गांव की दूसरी बात कि यहाँ पर उन्हें हेल्पलेस बताया गया है लेकिन सेल्फिश नहीं बताया गया है। लेकिन शहरों में सेल्फिशलेस और हेल्पलेस दोनों तरह के लोग पाए जाते हैं। सो, यहाँ पर आपको थोड़ा सा क्लियर ये भी होगा कि सेल्फिश और हेल्पलेस पीपल क्या होते हैं। देखिए सेल्फिश पीपल क्या होते हैं आप सब जानते हैं, मोबाइल में सेल्फी लेते हैं, it means कि मैं ठीक दिखूँ या मैं ज़्यादा दिखूँ उसमें। सो सेल्फिश से तात्पर्य यह है कि अवॉइड एनी सफरिंग पीपल या नेग्लेक्टेड टू अनदर पीपल। आप जब किसी व्यक्ति को देखने से टालते हैं या उसकी बात को स्वीकार नहीं करते हैं या नकारते हैं तो उसे आप सेल्फिश कहेंगे, ठीक है, स्वार्थी कहेंगे। लेकिन हेल्पलेस पीपल कौन होगा? हेल्पलेस वो होगा कि आपके मन में इच्छा तो है किसी के प्रति मदद करने की, उसकी सहायता करने की, लेकिन आप ऐसी मुसीबत में हैं कि आप भी सहायता ना, ना कर पाएँ। जिससे सिंपल सी बात है कि आपके पास दस रुपये हो और कोई भीख मांग रहा हो आपसे, लेकिन आपको कहीं जाना है जिसका किराया भी दस रुपये है, तो ऐसी कंडीशन में आप उसकी मदद नहीं कर सकते हैं, तो वहाँ आप हेल्पलेस कहलाएंगे। लेकिन आप सेल्फिश तब होंगे जब आपके पास पैसे भी हो लेकिन आप उसकी मदद नहीं कर पा रहे हैं। तो selfish person is the avoid to any. अब इसमें यह भी बताया गया है, क्वेश्चन ये भी है आपका कि राइटर जब, अ, शहर में प्रवेश करता है तो उसे क्या साइट्स दिखती है या क्या साउंड सुनाई देते हैं। तो देखिए जब साइट तो दो तर, दो तीन तरह की है कि एक तो सफरिंग पीपल दिखाई देते हैं, होमलेस लोग दिखाई देते हैं, स्टार्विंग लोग दिखाई देते हैं, भूखे लोग दिखाई देते हैं, ठीक है। लेकिन उसे आवाज़ सुनाई देती है तड़पने की और तरसने की आवाज़ें सुनाई देती है, जो भीख मांगते हुए लोग अपनी प्रतिक्रिया के अनुसार मांगने की जब कोशिश करते हैं तो उस तरह की आवाज़ें उसे सुनाई देती हैं। तो ये कवि ने बताया है इसमें ई वी डब्ल्यू एच डेविस ने कि शहर और गांव में थोड़ा सा अंतर इसमें बताया गया है कि सेल्फिश और हेल्पलेस पीपल पाए जाते हैं। गांव में एक और चीज़ बताई गई है कि गांव में आज भी केयरलेस लोग रहते हैं, यानी खुद की केयर नहीं करते हैं, बकाय बजाय वो मेहनत करते हैं, खेतों में जा कर के पसीना बहाते हैं, शहरों में भी करते हैं लोग, ठीक है। सो इसमें ये बताया गया है कि कवि ने बिल्कुल भी उन शहरों की खूबसूरती का जिक्र नहीं किया या ना देख पाया, चूँकि उसे प्लेटफॉर्म से उतरते ही वो सारी चीज़ें दिखी जो नहीं होना चाहिए किसी शहर में, जैसे स्टार्विंग लोग, बेघर लोग या भूखे लोग। सो ये पूरी समरी थी आपकी जिसका नाम था इन the Country. हमारे देश में आज भी वही परिस्थितियाँ हैं, है ना। आप जैसे गवर्नमेंट कितने भी आपसे वादे करती है, लेकिन जब हाईवे से आप दो तीन किलोमीटर नीचे उतरते हैं तो वाकई में आपको ओरिजिनल भारत मिलता है कि किन किन परिस्थितियों से सामना हमारे भारतीय लोगों को करना पड़ता है, गांव के लोगों को करना पड़ता है। और शहरों में कितने ही खूबसूरत शहर बन जाए, लेकिन स्वार्थी और सेल्फिश पर्सन वहाँ पर पाए जाते हैं जो उन गरीब लोगों की मदद नहीं करते हैं। So thank you so much, आप निरंतर बने रहिए और मैं इसी प्रकार के अच्छे अच्छे वीडियो में आप तक लेकर के आता रहूँगा। सो अगर आपको अच्छा लगे तो आप कमेंट्स भी करें और दूसरे अपने प्रियजनों तक, अपने मित्रों तक जो 12th में पढ़ रहे हैं उन तक पहुँचाएँ। तो thank you so much और मीटिंग you soon again.